भारतीय पिता पुत्र की जोड़ी भी बड़ी कमाल की जोड़ी होती है। दुनिया के किसी भी संबंध में अगर सबसे कम बोलचाल है तो वह है पिता पुत्र की जोड़ी में। एक समय तक दोनों अनजान होते हैं, एक दूसरे के बढ़ते शरीरों की उम्र से फिर धीरे से एहसास होता है हमेशा के लिए बिछड़ने का। जब लड़का अपनी जवानी पार कर अगले पड़ाव पर चढ़ता है तो यहां इशारों से बात होने लगती है, या फिर इनके बीच मध्यस्थ का दायित्व निभाती है मां। पिता अक्सर पुत्र की मां से कहता है, जा उससे कह देना, और पुत्र अक्सर अपनी मां से कहता है, पापा से पूछ लो ना। इन्हीं दोनों धुरियों के बीच घूमती रहती है मां। जब तक कहीं होता है तो दूसरा वहां नहीं होने की कोशिश करता है। शायद पिता पुत्र नजदीकी से डरते हैं, जबकि वो डर नजदीकी का नहीं है, डर है उसके बाद बिछड़ने का। भारतीय पिता ने शायद ही किसी बेटे को कभी कहा हो कि बेटा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं। पिता के अनंत रौद्र का उत्तराधिकारी भी वही होता है, क्योंकि पिता हर पल जिंदगी में अपने बेटे को अभिमन्यु सा पाता है। पिता समझता है कि इसे संभालना होगा, इसे मजबूत बनाना होगा, ताकि उत्तरदायित्वों का बोझ इसको हरा ना सके। पिता सोचता है, जब मैं चला जाऊंगा इसकी मां भी चली जाएंगी, बेटियां अपने घर चली जाएंगी, तब रह जाएगा सिर्फ ये जिसे हर दम हर कदम अपने परिवार के लिए चुनौतियों से, सामाजिक जटिलताओं से लड़ना व संघर्ष करना पड़ेगा। पिता जानता है कि हर बात घर पर नहीं बताई जा सकती, इसलिए इसे खामोशी से गम छुपाने सीखने होंगे। परिवार के विरुद्ध खड़ी हर विशालकाय मुसीबत को अपने हौसले व दम से छोटा करना होगा। ना भी कर सके तो खुद को हारने से बचाना होगा। इसीलिए वो कभी पुत्र प्रेम प्रदर्शित नहीं करता।
पिता जानता है कि प्रेम कमजोर बनाता है, फिर कई बार उसका प्रेम झल्लाहट या गुस्सा बनकर निकलता है। वह गुस्सा अपने बेटे की कमियों के लिए नहीं होता, वो झल्लाहट है अपने पुत्र को अपने सम्मुख खड़ा व मजबूत बनते देखने के लिए, क्योंकि वो जानता है समय व उसके मौजूदगी की अनिश्चितताओं को। पिता चाहता है कहीं ऐसा ना हो कि इस अभिमन्यु की हार मेरे द्वारा दी गई कम शिक्षा उपयुक्त दिशा निर्देशों के कारण हो जाए। पिता चाहता है कि पुत्र जल्द से जल्द अपने पैरों पर खड़ा हो जाए और वो गलतियां करना बंद करे, क्योंकि गलतियां सभी की माफ हो जाती है पर मुखिया की नहीं। फिर वो समय आता है जबकि पिता और बेटे दोनों को अपनी बढ़ती उम्र का एहसास होने लगता है। बेटा अब केवल बेटा नहीं, पिता भी बन चुका होता है। कड़ी कमजोर होने लगती है। बेटे का उस भावनाओं को नहीं समझ पाना, वो सौम्यता भी खो देता है। यह वही समय होता है जब बेटे को लगता है कि उसका पिता गलत है। बस इसी समय को समझदारी से निकालना होता है, वरना होता कुछ नहीं, बस बढ़ती झुर्रियां और बूढ़ा होता शरीर जल्द बीमारियों को घेर लेता है। फिर सभी को बेटे का इंतजार करते हुए मां तो दिखती है, पर पीछे रात भर से जागा पिता नहीं दिखता। पिता की उम्र और झुर्रियां और बढ़ जाती है। यह समय चक्र है। जो बूढ़ा होता शरीर है बाप के रूप में, उसे एक और बूढ़ा शरीर झांकता है आसमान से, जो इस बूढ़े होते शरीर का बाप है। कब समझेंगे बेटे, कब समझेंगे बाप, कब समझेगी दुनिया। ये इतने भी मजबूत नहीं। पता है क्या होता है उस आखिरी मुलाकात में, जब जिन हाथों की उंगलियां पकड़ पिता ने चलना सिखाया था, वही हाथ लकड़ी के ढेर पर पड़े पिता को लकड़ियों से ढकते हैं, उसे तेल से भिगाते हैं और उसे जलाते हैं। यह कोई पुरुषवादी समाज की चाल नहीं है, यह सौभाग्य भी नहीं है, यह बेटा होने का सबसे बड़ा अभिशाप है। यह होता है, हो रहा है, होता चला जाएगा। जो नहीं हो रहा है और जो हो सकता है वो यह है कि हम जल्दी से जल्द कहना शुरू कर दे हम आपस में कितना प्यार करते हैं। हे मेरे महान पिता, मेरे गौरव, मेरे आदर्श, मेरे संस्कार, मेरे स्वाभिमान, मेरा अस्तित्व, मुझे तुमसे प्यार है। क्या हम ऐसा कह सकते हैं? समय रहते कह दे तो अच्छा, वरना ये बातें सिर्फ बातें रहेगी। उम्मीद करता हूं कि आप समझदार हैं, समझ गए होंगे। धन्यवाद।